बारिश क्यों और कैसे होती है आए जानदे हैं जब गर्म हवा फेंडल और हाई प्रेशर वाले अट्मूर्श लेके कॉंटर्ट में आती है तब बारिश होती है गर्म हवा ठंडी हवा के जादा पानी जमा कर सकती है अपने द्वारा जमा किये गए पानी के साथ जब गर्म हवा फेंडल की तरफ जाती है तो धंडी क्लाइमेट से जाके मिल जाती है और गर्म हवा में पानी का भाग ज्यादा होने से उन्हें पानी को नीचे गरा देती है जिसे हम बारिश कहते है ऐसे ही informative और interesting videos के लिए हमारे को लाइक शेयर और सब्स्ट्राइक और नाव कुले थैंक यू बहुत तेज बरसाद होने के काम किसान और ये पशलों को बहुत नुक्सान हो रहा है और किसान बहुत ही दुक्षी है